HTODAY की स्पेशल रिपोर्ट हम पेश कर रहे हैं। जिला परिषद प्रत्याशी जो हैं लहडा वार्ड से रविंद्र लखनपाल जी हमारे साथ हैं। वो पेशे से पहले प्रिंसिपल रिटायर्ड हुए हैं स्कूल से और अच्छी उन्होंने सेवाएँ दी हैं। अब वो फील्ड में उतरे हैं राजनीति में, तो देखते हैं, उनसे बात करते हैं, आइए जानते हैं कि किन मुद्दों को लेकर जो है वो फील्ड में उतरे हैं और क्या वो जनता का विकास करवाएंगे। रविंद्र जी, आपका HTODAY में स्वागत है।
धन्यवाद सर।
सर, आप जो जिला परिषद प्रत्याशी के तौर पे उतरे हैं वार्ड लहडा वार्ड से, तो क्या आपकी प्राथमिकताएं हैं, कैसा विकास करवाएंगे आप?
सबसे पहले तो मेरी प्राथमिकता रहेंगी जो भी बजट जो आता है, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट से की योजनाएं हों चाहे स्टेट की योजनाएं हों, मैं देखता हूं कि सारे का सारा बजट जो है वो आधे से ज़्यादा बजट जो है वापस जाता है, क्योंकि बजट जो दे देते हैं किसी को भी पैसे दे दिए, ये पता नहीं होता कि किस पर्पज़ के लिए है, उसके लिए क्या फॉर्मेलिटी चाहिए, उसके लिए कोई एनओसी चाहिए, डीपीआर चाहिए, कोई एस्टीमेट बनना है, क्या क्या उसके लिए जो फॉर्मेलिटीज़ होती हैं। तो इन कारणों से सारा पैसा जो वापस जाता है। तो समाज में रहते हुए मैं रिटायरमेंट के बाद एक एनजीओ चला रहा हूँ गलोड में। मैं गरीब बच्चों के लिए जो है वो इस टाइम जो पंद्रह बीस बच्चे जो हमारे कॉलेज में पढ़ रहे हैं, जिनके लिए हम पूरा खर्चा देते हैं। इसके अलावा कोई लाचार बीमार आदमी हो उसके लिए हम गांव-गांव में जो उनके लिए मदद करते हैं। तो मैंने सोचा कि समाज में रहते हुए हमारी जिम्मेवारी बनती है, क्योंकि हमने घर परिवार की अपनी सारी जितनी ड्यूटीज़ थी वो पूरी कर दी। बच्चों की शादियां हो गई हैं, सारे बच, अपने बच्चे सेटल हो गए हैं। बेटी मेरी यूनिवर्सिटी में है, रेगुलर है, दामाद यूनिवर्सिटी में है, बेटा मेरा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो है प्रैक्टिस करता है, डॉक्टर लॉ जो है वो कॉलेज में जो है लॉ कॉलेज में पढ़ाती है। तो मैं अब बिल्कुल फ्री हूँ समाज सेवा के लिए। तो इसलिए मैंने सोचा कि समाज के लिए हमारी जिम्मेवारी बनती है कि जो भी योजनाएं हैं हमारी गरीब तक नहीं पहुंच पा रही हैं, तो हमारे लिए जो है वो ज़रूरी होता है कि एक समाज में रहते हुए इन योजनाओं को गरीब तक पहुंचाएं। जो सरकार सरकार के जितने बजट हैं उनको जो है वो जन जन की सेवा में जो है लगाया जाए। तो ये मेरी पर, और प्राथमिकताएं ये रहेंगी कि जो भी स्वच्छता के प्रति गांव में जो साफ़ सफाई, नालियाँ गंदे पानी के, और जो पब्लिक प्लेसेस हैं वहाँ पे शौचालय वगैरह की जो अब व्यवस्था नहीं है, जैसे कि हमारा गलोड है या हड़ेटा है या और जो मेन मेन जो है जगह हैं।
सर, जो मौजूदा अभी जिला परिषद हैं, भाजपा से समर्थित हैं वो भी, तो उन्होंने पहले भी रह चुके हैं, तो कितना विकास करवा पाया आपके इलाके में, क्या कहेंगे आप?
अब उनका तो कार्यकाल ऐसा रहा कि वो जीतने के बाद पब्लिक में पहुँचे पहुँच ही नहीं पाए हैं, और इसीलिए जो है हमने ये सोचा कि हम जो है वो समाज में रहते हुए हम समाज के जो प्रति हमारी भी आ, कोई आ, ड्यूटी बनती है कि अगर ऐसे लोग अगर जीत के आएँ और कोई काम नहीं करें, जीत के घर में बैठे रहें, तो हमारी भी कोई ड्यूटी बनती है। तो हम गुनाहगार हैं इस समाज के। अगर हम समा आगे नहीं आएंगे और सरकार की योजना को गरीब लोगों तक नहीं पहुंचाएंगे तो इसके लिए जो फिर हमें आगे आना पड़ेगा। यही विचार करके मैंने ये सोचा कि हमें ज़रूर जो है इस जनता की सेवा के लिए आगे आना चाहिए।
सर, आप गांव-गांव घूम रहे हैं, किस तरह का रिस्पांस आपको मिल रहा है?
बहुत बड़ी रिस्पांस मिल रहा है, क्योंकि मैं गलोड़ स्कूल में एज ए लेक्चरर भी रहा और प्रिंसिपल भी रहा, तो बहुत अच्छा मेरा टेन्योर रहा है। स्कूल में जो है वो मैंने बहुत अच्छी जो है वो बिल्डिंग जो थी <clears throat> कंस्ट्रक्शंस करवाई हैं। स्कूल को मैंने लैब स्कूल बनाया, मॉडल स्कूल बनाया और रिज़ल्ट जो थे स्कूल के जब मैं आया था तो उनकी हालत बहुत ख़राब थी, तो उनको सभी रिज़ल्टों को मैंने इम्प्रूव किया है। क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों को ईयर वाइज ईयर जो है बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुए हैं और बिल्डिंग भी। और वोकेशनल एजुकेशन का मैं डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट अफसर रहा हूँ, तो डिस्ट्रिक्ट उसको वोकेशनल एजुकेशन को मैं अपना डिस्ट्रिक्ट में ही नहीं, पूरे हिमाचल में नहीं, पूरे इंडिया में जो है वो प्रेजेंटेशन गलोड़ स्कूल की होती रही और हिमाचल प्रदेश जो है वो डिस्ट्रिक्ट, मेरे डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट ऑफिसर रहते हुए जो नंबर वन पे हिमाचल प्रदेश वोकेशनल एजुकेशन में आया। इससे पहले हरियाणा प्रदेश हुआ करता था, तो ये मेरी सबसे बड़ी अचीवमेंट रही है। और स्कूल की स्ट्रेंथ जो है मेरे होते हुए वो इंक्रीज़ होती रही। मैं ब्लॉक प्रोजेक्ट ऑफिसर भी रहा हूँ, तो मेरे जितने ब्लॉक में थे स्कूलों की मैक्सिमम में ये था कि हर साल स्ट्रेंथ जो है वो कम होती थी। मेरा जो है स्कूल ऐसा था कि उसमें हर साल जो है वो स्ट्रेंथ बढ़ती थी और इसके लिए जो गवर्नर साहब ने मुझे ऑनर ऑनर भी किया है और बच्चों को बुला के जो है वो उनके साथ जो है वो लंच करके।
सर, आप कह रहे हैं कि शिक्षा स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में जो है जो पढ़ा बच्चे पढ़ने वाले हैं उनकी स्ट्रेंथ कम हो रही है, क्या कारण मानते हैं कि क्यों कम हो रही है सरकारी स्कूलों में और निजी स्कूलों में ज़्यादा है?
इसकी कई कारण हैं। एक तो जगह जगह स्कूल ज़्यादा बढ़ गए, दूसरी जो वो हमारे जो स्कूलों में जो वो क्वालिटी जो एजुकेशन जो इम्प्रूवमेंट है, जो मेहनत ज़्यादा करनी चाहिए, उसमें भी थोड़ी सी कहीं ना कहीं कमी रहती है। तो उसकी वजह से जो आ, हमारे स्कूलों की स्ट्रेंथ जो है। और दूसरा समाज में एक मैसेज है कि पब्लिक स्कूलों में जो अच्छी पढ़ाई होती है, जबकि मेरे पास जो थे बाईस स्कूल जो थे पब्लिक स्कूल थे जिनकी मैं इंस्पेक्शन करता था, तो मैं देखता था कि बच्चों को जो है वो सिर्फ रटा रटाया मटेरियल जो उनको रटाया जाता है, उनको पढ़ाया नहीं जाता है, नहीं सिखाया नहीं जाता है। मतलब उनकी एक मार्क्स तो ले लेते हैं पर उनकी जो वो नॉलेज उनका जो इतना नहीं होता है।
सर, आप अगर जीत के आते हैं तो आपकी पहली प्राथमिकता क्या होगी क्षेत्र के लिए?
सबसे पहले तो मैं जितने भी मैंने लिखा है अपने अपील में मैंने दी हैं चीज़ें, जितनी मैं सबके सब पूरा करूँगा और सरकार से ज़्यादा से ज़्यादा बजट लोगों की जो डिमांड होगी उसके जो मैं आगे तक पहुंचाऊंगा और बजट जो है वो अनएक्सपेंडेड, एक पैसा भी अनएक्सपेंडेड नहीं रहेगा। जिसके लिए कोई भी ज़रूरत होगी डीपीआर की, एनओसी या कोई भी जो फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, बिना कोई फॉर्मेलिटीज़ के या बिना ज़रूरत के कहीं भी जो पैसा जो है मैं किसी को नहीं दूंगा।
सर, आप इससे पहले जो थे एक सैनिक के रूप में भी अपनी सेवाएं दे चुके हैं देश के लिए, अब आप क्या नया कुछ करेंगे सैनिकों के लिए आने वाले समय में?
सैनिकों के लिए मेरी प्राथमिकता रहेगी वन रैंक वन पेंशन की हमारी बहुत पुरानी डिमांड थी। आज तक भी लोग जो है वो रामलीला मैदान में इसको मनवाने के लिए बैठे हुए हैं, परंतु अभी तक वो पूरी नहीं हुई है। वन टाइम इंक्रीजमेंट इंक्रीजमेंट जो है उन्होंने की है, परंतु जो वन रैंक वन पेंशन जो है वो सही रूप से जो होनी चाहिए वो अभी तक भी नहीं दी गई है। तो उसके लिए जो मैं पूरे ज़ोर से वो आवाज़ उठाऊंगा फौजी भाइयों की जो हमारी एसोसिएशन है, मैं उन एसोसिएशन में भी उनका मेंबर हूँ, तो हम उनके माध्यम से जो है वो वन रैंक वन पेंशन की जो है वो अपने फौजी भाइयों के लिए जो है वो मांग पूरा करने के लिए भरपूर कोशिश करूँगा।
ये थे हमारे साथ हैं रविंदर लखनपाल जी, जो लहडा वार्ड से प्रत्याशी के तौर तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं। इनकी प्राथमिकता है गांव में विकास करवाना है, जो कच्चे रास्ते हैं उनको पक्का करवाना है, गांवों में लाइट्स की व्यवस्था करवाना इनका मुख्य उद्देश्य है और हर गरीब की मदद करना भी इनका मुख्य उद्देश्य है। हालांकि ये समाज सेवा से जुड़े हुए हैं और इन्होंने काफ़ी लोगों की मदद की है, काफ़ी बच्चों को जो है ये एजुकेटेड कर चुके हैं और कर भी रहे हैं, निःशुल्क शिक्षा भी दे रहे हैं अपनी सामाजिक संस्था के माध्यम से। HTODAY के लिए HAMIRPUR से अशोक राणा।